नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Unacademy PSC Sankalp पर। मैं हूं Anup Upadhyay, लेकर आ चुका हूं एक ऐसे न्यूज़ का एनालाइज करने के लिए जिसको आप सुनकर एक बार अपनी हंसी को भी ना रोक पाए। दोस्तों सोचिए कि आपका कोई एक पड़ोसी है या आपका कोई एक ऐसा मित्र है जिसका पूरा खर्चा आप चला रहे हैं और पूरा खर्चा चलाने के बाद जो है वो क्या कर रहा है, आपको धन्यवाद तो कर ही रहा है, लेकिन साथ में जो है आपके किसी ऐसी बातों को लेकर जो है वो पूरे समाज के सामने बोल रहा है जिससे कि सुनकर ही आपका जो है वो दिमाग जो है वो एकदम से गर्म हो जाए। आप सोच रहे हैं सर ऐसी कौन सी बात है, क्योंकि एक तरफ तो आपका पाकिस्तान का झंडा नजर आ रहा है और दूसरी तरफ china का झंडा। मैं आज बात ऐसे ही दो दोस्तों के बारे में कर रहा हूं दोस्तों, जो कि एक के रहमो करम पर दूसरा अपना जीवन यापन कर रहा है, यानी कि मुफ्त में या भीख मांग कर घी जो है वो रोटी पे चपोड़ चपोड़ के खा रहा है। कल कुछ एक ऐसा वाकया हुआ था दोस्तों, और वाकया क्या हुआ था कि चीन में पाकिस्तान का जो दूतावास है उस दूतावास के द्वारा जो है एक ट्वीट किया गया, और ट्वीट जो किया गया उस ट्वीट में जो है वो uighur समुदाय के बारे में बात किया गया। वो ये कहा गया कि पाकिस्तान जो है वो क्या करेगा, uighur समुदाय की जो समस्या है, उनकी जो आज़ादी है, उनके अधिकार है, उनको लेकर बारीकी से काम करेगा चीन के साथ। चीन ने कहा बेटा ये क्या कर रहे हो। जैसे चीन ने देखा तो चीन टेंशन में आ गया कि भैया ये पाकिस्तान क्या कर रहे हो भाई, है ना। बातें ये भी उठने लगी हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि पाकिस्तान और चीन के बीच जो संबंध है उसमें दरार आ रही है, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो uighur मुसलमानों के अधिकारों के बारे में बात कर रहा है, उनकी आज़ादी के बारे में बात कर रहा है और उन पर काम करने के बारे में बात कर रहा है। चीन में जो है वो बवाल मच गया। चीन में जब ये बवाल मचा और चीन और पाकिस्तानी की जो कहा जाता है कि इनकी जो मित्रता है वो जग जाहिर है, सभी जानते हैं, बड़े परम मित्र हैं चीन और पाकिस्तान, लेकिन इस प्रकार के जो काम है, इस काम से चीन की सरकार जो है वो बुरी तरह जो है वो चौंक गई। हुआ क्या दोस्तों, उसको हम देखते हैं, लेकिन उसके पहले टाइम्स ऑफ इंडिया ने इसको कोट किया है, Pakistan consulate in China brings up freedom of Uyghur Islamabad से अकाउंट हैक्ड। अब आपके स्क्रीन पर जो है दोस्तों एक ट्वीट नजर आ रहा है और ये ट्वीट जो है वो 13 जनवरी 2023 शाम को पांच बज, तीन बजकर चौवालीस मिनट पर किया गया है। ट्वीट क्या है, Pakistan consulate general Pak in Chengdu आपको देखने को मिल रहा है, ट्विटर हैंडल है, जिससे कहा गया कि Pakistan is thankful for Chinese aid and support for flood reconstruction, है ना। इसमें कहा जा रहा है कि देखिए पाकिस्तान जो है वो क्या है कि जिस प्रकार से हमारे देश में बाढ़ आई और बाढ़ के पुनर्निर्माण के लिए चीन ने जो सहायता की और उसके समर्थन के लिए हम उसके आभारी हैं। यहाँ तक तो ठीक है, यहाँ तक तो चीन भी खुश होगा कि चलो भैया आभार व्यक्त कर रहा हूँ। लेकिन अगला line, we will work closely on matters of mutual interest including rights and freedom of Uyghur community. अगला लाइन जो है वो क्या है, हम uighur समुदाय के अधिकारों और स्वतंत्रता समेत पारस्परिक हितों के मामलों में बारीकी से काम करेंगे। ठीक है, अब ये बात तो हुआ, चीन एकदम टेंशन में, चीन ने पाकिस्तान को सीधे हड़काया, ओए औकात में रहो, ये कर क्या रहे। अब जैसे चीन ने इसका विरोध किया, पाकिस्तान के द्वारा एक और ट्विटर किया गया। क्या ट्विटर किया गया, क्या ट्वीट किया गया, इसको देखिए। फिर से पाक इन china आपको ट्विटर हैंडल दिख रहा है, pakistan embassy china आपको दिख रही है, है the Twitter accounts of consulate general of Pakistan in Chengdu, यानी कि Pak in Chengdu has been hacked. इसने कहा कि भैया हमारा तो हैक हो गया है ना। uighur का मुद्दा चीन के साथ अगर हम बात करें तो चीन के लिए जो है वो क्या है, एक दुखती रग है, और उस दुखती रग को किसने छू दिया है, पाकिस्तान ने। ठीक है ना। अब जैसे ये पूरी की पूरी बातें हुई, ये विवादित ट्वीट हुआ, विवाद को देखते हुए पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने जो है उस पर सफाई दी और कहा कि देखिए हमारा जो दूतावास है, वाणिज्यिक दूतावास है आपके यहाँ, ठीक है, वो किसी भी प्रकार से ये काम नहीं कर रहा है, वो हैक्ड हो गया था, है ना। और इस पे क्या किया गया है, इसमें सीधे लिखा गया है Pakistan consulate general in Chengdu not does it reflect the position of the government of Pakistan. ठीक है ना। और पाकिस्तान की जो स्थिति है, मतलब ऐसा कुछ नहीं भैया, हम आपके सपोर्ट में हैं। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे कि ये है क्या पूरा का पूरा मुद्दा, क्यों uighur मुसलमानों के नाम से चीन जो है वो एक तरह से डरता है, क्यों चीन ये चाहता है कि uighur मुसलमानों के नाम पर कभी कोई चर्चा ना की जाए, और कैसे लाखों उइगरों को जो चीन ने है अपने यहाँ कैद करके रखा है। तो सबसे पहले हम लोग मैप पर इस चीज को देखें दोस्तों, और एक चीज और भी देखें उसके पहले, ये शाहिद अफरीदी का एक पुराना ट्वीट है जो कि मुझे मिल गया अभी सर्च करते करते। इन्होंने भी जो है वो uighur मुसलमानों की जो है वो बात की है। उन्होंने कहा कि भैया china जिस प्रकार से ये, अ, उनके साथ जो अत्याचार कर रहा है, है ना, उस समय इमरान खान जो है वो उस समय, अ, प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के, तो उन्होंने, अ, शाहिद अफरीदी ने उस समय किया कि भाई इमरान खान जो है उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप उनकी बातों को उठाइए, और ये सारी चीज़ें जो है वो की गई। मतलब कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो पाकिस्तान में हमेशा ये बात उठती है, है ना, कि uighur मुसलमानों के बारे में बात किया जाए। अब आपके स्क्रीन पर ये देख रहे हैं दोस्तों, ये विश्व का जो है वो आपको नक्शा नजर आ रहा है, है ना। अब इस विश्व के नक्शे को हमने तीन भाग में बांट देना है। सबसे पहला जो थोड़ा सा आपको ग्रीनिश दिख रहा है, ये वो सारे देश हैं, 22 कंट्री हैं जो कि china का जो है वो कंडेम करते हैं china को uighur मुसलमानों को लेकर, ठीक है ना।
इसके अलावा अगर हम बात करें तो थर्टी ये रेड में जो आपको कंट्री नजर आ रहे हैं वो सैंतीस देश वो देश हैं जो कि china को सपोर्ट करते हैं, ठीक है ना। और इसके अलावा जो आपको इस टाइप के जो कलर नजर आ रहे हैं, ग्रे कलर नजर आ रहे हैं, ये मेंबर है आपके इस्लामिक कॉपरेशन के, ठीक है ना। तो ये आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब इसके अलावा थोड़ा सा हम और भी समझते हैं। अब आप अपने स्क्रीन पर जो है ये देख रहे हैं, इसको देखें। अब हुआ क्या है दोस्तों कि चीन ने जिस प्रकार से तिब्बत के ऊपर कब्जा किया हुआ है, उसी तरह कहा यह जा रहा है कि चीन ने जो है वो पूर्वी तुर्किस्तान वाला जो एरिया है जिसको कि xinjiang कहा जाता है, इस पर जो है वो कब्जा कर रखा है। और इस प्रांत में विरोध करने की वजह से जो है लाखों uighur जो है वो चीन की जेलों में कैद है और सैकड़ों को जो है वो मार दिया गया। चीन अपने इन जेल में जो भी कैदी है उनको कहता है कि हम भैया कैदी उदी नहीं बना के रखे हैं, ये तो हमारे ट्रेनिंग सेंटर है और हम ये दावा कर रहे हैं कि इन ट्रेनिंग सेंटर में जो भी लोग मौजूद हैं उनको तो हम सिखाते हैं कि भैया चीन का तरीका क्या है, चीन में कैसे रहना है, चीन की, की संस्कृति क्या है। ये तो हम ट्रेनिंग दे रहे हैं, हम कैदी नहीं मान रहे हैं, हमारा तो ट्रेनिंग सेंटर है। जब भी देश इस मुद्दे पर अपना मुंह खोलता है या जो भी देश इसके बारे में बात करता है, चीन उसके खिलाफ जो है वो तुरंत एक कड़ी प्रतिक्रिया देता है और सीधे कहता है कि देखो भैया इसमें इंटरफेयर मत करो। अब जैसे ही पाकिस्तान के द्वारा ये बात हुई, जैसे ही पाकिस्तान ने उइगरों की आज़ादी के बारे में बात की सोशल मीडिया पर, वैसे ही जो है पूरा विश्व जो है वो जबरदस्त मजाक उड़ाना शुरू कर दिया और लोग इस पे तरह तरह के जो है वो मजे ले रहे हैं। अब ये uighur मुसलमान है क्या? तो दोस्तों जैसे मैंने कहा कि जो पूर्वी आपका जो ये तुर्किस्तान वाला एरिया है जिसको कि हम xinjiang प्रांत कहते हैं, एक मैप पर और भी आप देखिए, इस मैप को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसको और भी समझ सकते हैं। आप देख रहे हैं ये आपका xinjiang रीजन है, ये आपका इंडिया नजर आ रहा है, ये आपको china नजर आ रहा है, जब चीन की राजधानी आपको बीजिंग नजर आ रही है। अब ये जो xinjiang रीजन है जिसको कहा जाता है कि पूर्वी तुर्किस्तान का रास्ता है, यही uighur समुदाय के मुस्लिम रहते हैं, जिसको कि तुर्क जातीय समूह कहा जाता है, जो चीन के इस प्रांत में रहते हैं। तुर्क मूल के uighur मुसलमानों के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ इनकी कुल आबादी जो है वो आपकी एक करोड़ से ऊपर के आसपास की ये आबादी है, ठीक है ना। और इस प्रांत में जो बहुसंख्यक uighur समुदाय है, ठीक है, उनको संतुलित करने के लिए चीन सरकार क्या करती है कि अपने यहाँ का एक समुदाय है दोस्तों, जिस समुदाय को हान समुदाय कहा जाता है। अब ये हान समुदाय को लोग को जो है वो चीन क्या कर रहा है, इस xinjiang प्रांत के ऊपर जो है वो बसाना शुरू कर रहा है। साथ में ही चीन की सरकार ये कर रही है कि जो यहाँ uighur मुसलमान रह रहे हैं उन पर तरह तरह के कई सारी पाबंदियों को लगा दी है, जिससे कि उनकी धार्मिक स्वतंत्रता जो है वो छीन ली जाए।
जैसे कि रमजान के महीने में जो भी मुस्लिम कर्मचारी है उनको रोज़ा रखने और मुस्लिम नागरिकों को सीधे मना किया जाता है कि आप दाढ़ी नहीं बढ़ा सकते हो। अब आप अपने स्क्रीन पर ये जितने भी लोगों को देख रहे हो दोस्तों, ये सारे के सारे uighur मुसलमान हैं, लेकिन क्या किसी की चेहरे पे आप दाढ़ी देख रहे हो? किसी के चेहरे पे आपको दाढ़ी नजर आ रहा है? किसी के चेहरे पर आपको दाढ़ी नजर नहीं आ रहा होगा। क्यों? क्योंकि चीन ने एक कानून बना रखा है, चीन ने एक नियम बना रखा है कि uighur मुसलमान जो हैं वो दाढ़ी नहीं रख सकते हैं और रमजान के महीने में रोजा भी नहीं रख सकते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा 10 लाख से ज्यादा उइगरों को जो है वो हिरासत केंद्र में रखा गया है, जिसको कि बार-बार चीन यही कहता है कि हम तो इसको ट्रेनिंग सेंटर है, हम तो इसको व्यावसायिक शिक्षा देते हैं, है ना। इसके अलावा और भी हम अगर बात करें दोस्तों, तो जो आपका xinjiang प्रांत है, इसके बारे में मैंने कहा, ये आप ध्यान देंगे तो ये आपके उत्तर पश्चिम का क्षेत्र है आपके चीन का। अब उत्तर पश्चिम का जो क्षेत्र है ये सबसे बड़ा आपका ऑटोनोमस रीजन है, यानी कि स्वायत्त क्षेत्र है। और इस क्षेत्र में अगर हम बात करें तो ये पूरा का पूरा क्षेत्र जो है वो खनिजों से आपका समृद्ध क्षेत्र है। अब इस प्रांत की सीमाएं अगर आप बड़े ध्यान से देखेंगे तो आपको ये भारत की सीमाओं के साथ भी, पाकिस्तान के साथ भी, रशिया के साथ भी, अफगानिस्तान के साथ भी, यानी कि कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो 8 देशों के साथ ये सीमा साझा होते हुए नजर आ रही है। इसी प्रांत से अगर हम बात करें तो china ने जो है वो china pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर को भी जो है वो रख, रखा है, यानी कि इसी के माध्यम से जो है वो china pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर के साथ पाकिस्तान के ग्वादर बंदरगाह तक का जो रास्ता है वो इसी प्रांत से होकर जाता है, ठीक है। अब ये पूरी की पूरी बात है, है ना। और चीन को अमेरिका अगर कभी घेरने की कोशिश करता है, अमेरिका अगर आप देखेंगे, एक इमेज अगर आपके स्क्रीन पर अगर आपको नजर आए, है ना, तो उस इमेज को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप देखेंगे कई बार अगर हम बात करें, ये देखिए एक जो uighur जिनोसाइड के ऊपर भी अगर हम बात करें तो ये आपको नजर आ रहा है, है ना। एक कटिंग थी दोस्तों, शायद मिस हो गई है, ठीक है, लेकिन इस चीज़ को समझिएगा, ठीक है। तो एक कटिंग आपको जो अगर मैं दिखाऊं तो ये मिस हो गई है, लेकिन फिर भी मैं बात करूं तो ये हम देखते हैं कि अमेरिकी संसद में अगर हम बात करें तो uighur मुसलमानों को लेकर हमेशा बात हुई है। अमेरिकी संसद में एक आयोग ने जो है, दो से चार साल वर्षों, दो चार वर्षों पहले की अगर हम बात करें तो पूर्वी, जो आपका ये दो चार वर्ष पूर्व की अगर हम बात करें तो चीन के xinjiang प्रांत पर रहने वाले जो भी uighur मुसलमान हैं उनके संबंध में जो एक रिपोर्ट जारी की थी और उसमें कहा था कि चीन अपने इस प्रांत में जो भी uighur मुसलमान हैं उनको, जो मुस्लिम तबके हैं उनको साफ करने की कोशिश कर रहा है, उनका मानव अधिकारों का जो है वो हनन हो रहा है, ठीक है। और वहाँ की जो सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी है वो कुल मिलाकर यही कोशिश कर रही है कि uighur मुसलमानों को जो है वो समाप्त कर दिया जाए। चीनी सरकार के जो भी अधिकारी हैं वो uighur मुसलमानों के अलावा कजाक, किर्गिज या अन्य अल्पसंख्यक जो भी समुदाय के लोग हैं उनका उत्पीड़न कर रहे हैं। चीनी सरकार जो है इन अल्पसंख्यकों से संबंधित जो भी सूचनाएं हैं उनको जो है छुपा रही है, उन्हें गायब कर रही है। और कहीं बात तो ये भी आ रही है कि वो मुस्लिम पुरुषों की जो है वो सामूहिक रूप से जो है वो बंदी कर दे रही है, उनको जो है वो शिविरों में रखा जा रहा है। तो कई बार ये बहुत सारी चीज़ें आई हैं मानवाधिकार को लेकर, धार्मिक स्वतंत्रता को लेकर जो है वो कई सारी बातें जो है वो अमेरिका ने भी उठाया है और कहा है कि चीन जो है वो ये सारा काम जो है वो कर रहा है। और बार-बार अमेरिका अगर चीन को यूनाइटेड नेशन में घेरता है तो यूने आपके इसी uighur मुसलमानों के अधिकारों के, अल्पसंख्यकों के अधिकारों के लिए घेरता है, है ना। तो ये रहा दोस्तों आपके लिए टॉपिक, कैसा लगा जरूर बताएं। और इसके अलावा Unacademy पर दोस्तों रोज सुबह आठ बजे मेरी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के सेशन भी Current Affairs पे आते हैं, है ना। तो आप किसी भी प्रति-, प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं, रोज सुबह आठ बजे आप इस चैनल पर अगर आप नहीं जुड़े हैं Unacademy PSC Sankalp पर तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए आप और फॉलो करते रहिए, जहां मेरी क्लासेस आपको देखने को मिलेगी। जल्द ही आपको एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी और ज्योग्राफी के विशेषण जो है वो देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों Unacademy पर अगर अभी तक आपने Subscription नहीं लिया तो ANUP10 कोड के माध्यम से आप किसी भी कोर्स का जो है वो Subscription ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आर ओ ए आर ओ को ध्यान में रखते हुए जो बैच है वो स्टार्ट होने वाला है। उत्तर प्रदेश के अगर आप रहने वाले हैं तो आर ओ ए आर ओ की परीक्षा की तैयारी आप जरूर इंतजार कर रहे हो तो इसके लिए जो है वो उन्नीस जनवरी से जो है वो मेरा एक बैच स्टार्ट हो रहा है रात को आठ बजे ज्योग्राफी का, तो उसको भी आप जरूर ध्यान दें और ये पूरी टीम जो है उसके साथ ही इस क्लासेस को आप कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज है, इसका भी आप लाभ उठा सकते हैं। आर ओ आर ओ के लिए छः महीने की फीस जो है वो एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे, लेकिन जैसे ही आप कोड यूज करोगे दोस्तों A N U P one zero Anup ten, आपके फी में आपको टेन परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। तो कैसा लगा दोस्तों आज का सेशन, अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, अपने मित्रों के साथ साझा कीजिएगा। मिलते हैं कुछ और रोचक टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए, हंसते खेलते मुस्कुराते हुए जीवन का आनंद लीजिए, सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण रहिए, माता पिता के सपनों को साकार कीजिए। जय हिंद, जय भारत।